तो हेलो बच्चों, नौ आभा यूट्यूब चैनल के Board Aabha सेक्शन में आप सभी बच्चों का स्वागत है। तो बच्चों, Physics का 2021 में जो आपका एग्ज़ाम हुआ है, है ना, तो उसका हम पार्ट वन लेके आ चुके थे, तो उसमें वन से सेवनटीन तक क्वेश्चन मैंने कंप्लीट करवा दिया है। तो इस वीडियो में मैं एटीन से आगे लूँगा। अगर पार्ट वन अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो आई बटन में मिल जाएगा, ठीक है। तो ये Part 2 है और यहाँ पे एटीन से आगे हम जितने भी बाकी बचे हुए क्वेश्चन उसको कंप्लीट कराएंगे। तो आप अपना आंसर की मैच कर लीजिएगा और लास्ट में कमेंट बॉक्स में जोड़ के पार्ट वन और Part 2 दोनों वीडियो का, उसमें पार्ट वन और ये Part 2 है, तो दोनों का जोड़ के आप कितना नंबर लाए हैं उसको कमेंट जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए हम एटीन्थ नंबर से आज यहाँ पे इस वीडियो में शुरू करते हैं और देखते हैं कि आपका कितना सही आप मैच कर लीजिएगा। तो एटीन्थ का देखिए पूछ रहा है, in electromagnetic waves the relation between the oscillating electric field and the magnetic field is. तो एटीन्थ का ए ऑप्शन सही होगा, ए ऑप्शन इसका सही है। विद्युतीय चुंबकीय तरंगों में दोलनीय विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र में संबंध होता है, ए ऑप्शन इसका सही है। चलिए नाइनटीन्थ नंबर देखिए पूछ रहा है, two convex lens are kept in contact the equivalent lens is. देखिए तो one by F is equal to one by F one plus one by F two हो जाएगा, है ना। तो देखिए यहाँ पे सिर्फ आपको दिख रहा होगा कि one by F one, one by F one हो जाएगा, है ना, तो क्योंकि दोनों सेम है, है ना, तो one by F one plus one by F one क्योंकि इक्विवेलेंट है तो क्या हो जाएगा, आंसर आ जाएगा F two by F one by two, F one by two. तो आप देख पा रहे होंगे सिर्फ आपका फोकल लेंथ आधा हो जा रहा है, वैसा कोई चेंज नहीं आ रहा है, साइन में चेंज नहीं आ रहा है, तो कॉन्वेक्स का कॉन्वेक्स लेंस ही रहेगा। तो ए ऑप्शन इसका सही होगा। दो उत्तल लेंस परस्पर संपर्क में रखें तो समतुल्य लेंस क्या होगा, उत्तल होगा। चलिए ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चन में चलते हैं। क्या पूछ रहा है कि in compound microscope the focal length of objective is. Objective का क्या होता है फोकल लेंथ, ट्वेंटी का बी होगा, less than the focal length of eye lens, eye lens के फोकल लेंथ से कम होगा, तो बी ऑप्शन इसका सही होगा बच्चों, ठीक है। तो मैच करते चलिएगा आप लोग। क्या English बोलने में आपको डर लगता है? तो आज से डरना बंद कीजिए और Doubtnut के English Speaking Course के साथ आज ही जुड़ जाइए, जहां English के टॉप एक्सपर्ट आपको हिंदी भाषा की मदद से English बोलना सिखाएंगे, वो भी एकदम बेसिक से। अगर आप English बोलने में आज से हिचकिचाते हैं, या फिर आप अपने English इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हैं, या फिर अपने आप को English में हीरो बनना देखना चाहते हैं, तो फिर ये कोर्स आपके लिए ही है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐप का लिंक मिल जाएगा, जाके इस कोर्स का हिस्सा बनिए और अपने English बनने के सपने को पूरा कीजिए। तो संयुक्त सूक्ष्मदर्शी में अभिदृश्य की फोकस होती है, क्या होती है, नेत्रिका के फोकस से कम होती है। चलिए अब हम अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। ट्वेंटी वन में देखिए क्या पूछ रहा है, ट्वेंटी फर्स्ट में, ट्वेंटी फर्स्ट में पूछ रहा है in compound microscope the image form by eye piece. तो आई पीस के द्वारा जो आपका इमेज फॉर्म होता है वो किस प्रकार का होता है बच्चों, तो क्या हो जाएगा इसका आंसर, ट्वेंटी फर्स्ट का आपका आंसर हो जाएगा, ट्वेंटी फर्स्ट का आपका हो जाएगा ए, ठीक है। यहाँ पे जो दिख रहा है वर्चुअल एंड मैग्नीफाइड, मतलब कि आभासी और आवर्धित होगा इसका आंसर, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी में नेत्रिका द्वारा बनने वाला प्रतिबिंब, तो ए ऑप्शन इसका सही होगा। चलिए हम सॉरी और देखिए ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, the angle of minimum deviation for thin prism of refractive index mu is. अपवर्तनांक mu के पतले प्रिज्म के लिए न्यूनतम विचलन का कोण क्या होगा बच्चों? तो ट्वेंटी सेकेंड का क्या ऑप्शन सही हो जाएगा? डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम ट्वेंटी थर्ड में चलते हैं। बोल रहा है which of the following is the path difference. Path difference पूछ रहा है, तो ये आपको पता होगा कि integral integral multiple of pi होता है, तो एन पाई इसका आंसर होना चाहिए। तो थ्री इसका थ्री ऑप्शन सही होगा बच्चों, सॉरी थ्री ऑप्शन इसका सही होगा कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए। तो ट्वेंटी थर्ड का आंसर क्या हो जाएगा? थ्री ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। तो ट्वेंटी थर्ड का देखिए यहाँ पे हिंदी में पूछ रहे हैं निम्न में से कौन सा रचनात्मक व्यक्तिकरण के लिए पथांतरण है, तो एन पाई इसका आंसर सही हो जाएगा। ट्वेंटी फोर्थ में देखिए क्या पूछ रहा है, पूछो कि the in the event of interference of waves there is, क्या होता है? ओनली रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एनर्जी होता है बच्चों, केवल ऊर्जा का पुनर्वितरण होता है तरंगों के व्यक्तिकरण की घटना में। सी ऑप्शन इसका सही होगा। चलिए ट्वेंटी फिफ्थ में चलते हैं आप लोग का। तो प्लेन पोलराइज्ड लाइट वाइब्रेट्स कब, कैसे वाइब्रेट करता है बच्चों? प्लेन पोलराइज्ड के परपेंडिकुलर। तो क्या होगा बच्चों? In a perpendicular direction. Twenty five का आपका क्या ऑप्शन सही हो जाएगा? ट्वेंटी फाइव का आपको ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ठीक है, तो क्या होगा? परस्पर लंबवत दिशा में। ठीक है, तो आपको ये भी कंप्लीट हो गया ट्वेंटी फाइव। तो और देखिए ट्वेंटी सिक्स में हम लोग चलते हैं। ट्वेंटी सिक्स में देखिए क्या पूछ रहा है, ट्वेंटी सिक्स में पूछ रहा है unpolarised light is incident on a plane glass surface, the angle of incidence is so that reflected and refracted rays are perpendicular to each other then. तो इसका ऑप्शन क्या सही हो जाएगा बच्चों? ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन ये थोड़ा सा टिपिकल था, बहुत सारे बच्चे इसको नहीं करके पाए हैं। तो ट्वेंटी सिक्स का आपका ऑप्शन नंबर वन सही होगा, फर्स्ट सही होगा, ए ऑप्शन सही इसका होगा, म्यू के इक्वल होगा आपका टेन सी। चलिए देखिए अगला क्या है, ट्वेंटी सेवन्थ नंबर क्वेश्चन देखिए पूछ रहा है the work function. Work function आपको दिया हुआ बच्चों, है ना, और यहाँ पे आपको यहाँ पे टू पॉइंट वन फोर आपका इलेक्ट्रॉन वोल्ट वर्क फंक्शन दिया है। थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी आपको पूछ रहा है, तो क्या होता है इसका बच्चों? V is equal to W by H होता है, जहाँ पे आपका V हो गया थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी, W हो गया आपका वर्क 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 फंक्शन, और ये आपका हो गया H हो गया प्लांक कांस्टेंट। सभी का वैल्यू आप पुट कीजिएगा, प्लांक कांस्टेंट का वैल्यू आपको पता है, आप लोगों को बहुत सारे बच्चे आपको पता ही होगा, six point six into ten the power minus thirty four होता है इसका प्लांक का वैल्यू, माइनस थर्टी फोर। तो सभी का वैल्यू पुट कीजिएगा तो सभी का आंसर जब कीजिएगा two point one four into one point six, क्योंकि इलेक्ट्रॉन वोल्ट है तो इसको इंटू करना होगा ten the power minus nineteen से, one point six into ten the power minus nineteen से, और डिवाइड कर देना होगा प्लांक कांस्टेंट का वैल्यू क्या होता है six point six into ten the power minus thirty four. इसको डिवाइड कर दोगे बच्चों तो कितना आंसर आपको मिलना चाहिए, तो ट्वेंटी सेवेंथ का आपको डी ऑप्शन मैच करना चाहिए बच्चों, ये आना चाहिए one five point one six into ten the power fourteen hertz, है ना। तो डी ऑप्शन सही होगा। हिंदी मीडियम वाले के लिए सीजीएम का कार्यफलन दिया हुआ है, सीजीएम की दिल्ली आवर्ती क्या होगी, तो यहाँ पर प्लांक क्वेश्चन का देखिए यहाँ पे वैल्यू दे दिया है तो कोई दिक्कत नहीं था। तो यहाँ पे फोर ऑप्शन इसका सही होगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन था, इलेक्ट्रॉन वोल्ट का भी वैल्यू दे दिया था तो करना ही नहीं था कुछ प्रश्न में, सिर्फ आपको वैल्यू पुट करना था। द डी ब्रोगली वेवलेंथ आपको दिया है वो of an electron with काइनेटिक एनर्जी भी आपको दे दिया गया है, ठीक है। तो आपको ट्वेंटी एट्थ का क्या ऑप्शन होगा, पी का वैल्यू आपको पता होगा root under two M M K E होता है, काइनेटिक एनर्जी के ई और एम से मास। और फिर आपको लेमडा का यूज कर देना था, लेमडा आपको पता होगा क्या होता है, वेवलेंथ आपका हो जाएगा प्लांक कांस्टेंट बाई पी। तो इसका वैल्यू आप सभी का पुट कर दोगे तो इसका आंसर कितना आना चाहिए था, ट्वेंटी एट का आपका बी ऑप्शन सही होगा बच्चों, वन पॉइंट सॉरी सॉरी थोड़ा सा वन पॉइंट वन थ्री एम्पियर। तो ये आंसर आपका सही होगा सेकंड ऑप्शन, ठीक है। हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए देख लीजिए, पूछ रहा है कि वन एक सौ बीस इलेक्ट्रॉन वोल्ट गतिज ऊर्जा वाले इलेक्ट्रॉन के डी ब्रोगली वेवलेंथ क्या होगा, तो वन पॉइंट वन थ्री एंगस्ट्रॉम, ठीक है। एम्पियर में बोल रहा था, थोड़ा सा गलती से एंगस्ट्रॉम होगा, ठीक है, सॉरी। अगला देखिए ट्वेंटी नाइन्थ में if decay constant of a radioactive substance दिया हुआ है आपको per year then its half life is, जिसका फॉर्मूला यूज करके बनाना है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बार बार रिपीट होता है, तो इसको तो करना ही कर, सभी बच्चे कर ही लिए होंगे। वन थर्टी पॉइंट एट आपका इसका आंसर होगा। ये रेडियोधर्मी पदार्थ का छः आपको दिया हुआ है, स्थिरांक प्रतिवर्ष दिया है, तो इसकी अर्धायु कितनी होगी, एक सौ तीस पॉइंट आठ जू वर्ष। अब थर्टी क्वेश्चन देखिए, तो पूछ रहा था binding energy of nucleus is, नाभिक की बंधिक ऊर्जा क्या होगी, तो क्या होगा थर्टी का बच्चों, थर्टी का आंसर आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, है ना, देख लीजिए। अगला चलिए हम अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या पूछ रहा है कि the width of forbidden band is maximum in, जो आपका फॉरबिडन बैंड का विड्थ होता है वो किसमें सबसे ज़्यादा होता है, मेटल तो कंडक्टर होता है तो इसमें सबसे मिनिमम होगा, सेमीकंडक्टर मिड रेंज में रहेगा और सबसे मतलब मैक्सिमम रेंज में जो रहेगा, जो ज़्यादा मतलब कि दूर तक इसका जाएगा तो यही हो जाएगा, नॉन कंडक्टर्स जो कंडक्ट नहीं करते। Diode is used as an, क्या डायोड के किस तरह से यूज किया यूज़ किया जाता है बच्चों, डायोड का उपयोग किस प्रकार से करते हैं, एक बार सॉरी हिंदी वालों को बता देते हैं। वर्जित बैंड का चौड़ाई किसमें अधिकतम होता है, तो अचालक हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। थर्टी टू का चलिए, diode is used as an, diode किस तरह से उपयोग किया जाता है, तो डायोड किस तरह से यूज़ किया जाता है, तो सॉरी रेक्टिफायर के रूप में इसको यूज़ किया जाता है। तो क्या होगा इसका आंसर, सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। ट्वेंटी थर्टी टू का आपका second number option B C C option सही हो जाएगा। थ्री को सी बोल रहे हैं, वन को ए बोल रहे हैं, सेकंड को बी बोल रहे हैं, ठीक है। थर्टी थ्री का क्वेश्चन देखिए पूछ रहा है electric conduction in semiconductor is due to, किसके कारण होता है बच्चों, और चालक में विद्युत चालन का कारण, तो होल्स और इलेक्ट्रॉन्स दोनों इसका कारण होते हैं ना, तो होल और इलेक्ट्रॉन दोनों होगा। अब देखिए बच्चों यहाँ पे ट्रूथ टेबल दे दिया गया, ट्रूथ टेबल किस लॉजिक गेट का है, तो आपको ट्रूथ टेबल तो चारों का पांचों का जितना भी है सभी को कंठस्थ रखना है, सभी का टेबल याद होना चाहिए, ये बहुत ही जरूरी था, दो नंबर यहाँ से फिक्स था, ठीक है। तो ये आपका कौन सा होगा, यहाँ पे जो देख रहा है सिर्फ वन वन में आपका जीरो है, बाकी सब में वन आपका आउटपुट आ रहा है, तो इनपुट के हिसाब से आउटपुट आपको पता होगा, तो ये थर्टी फोर्थ का आंसर आपका नैंड गेट होगा, ये ऑप्शन इसका सही होगा बच्चों। ट्रूथ टेबल आपका दिया हुआ था, देखिए यहाँ पे सत्यता सारणी दी हुई थी, तो इसके लिए लॉजिक गेट नैंड इसका आंसर सही होगा। अब देखिए थर्टी फाइव जो लास्ट क्वेश्चन है बच्चों, आप इसको देख सकते हैं कि the device which is combination of receiver and transmitter is, जो आपका अभिग्राही और प्रेषित प्रेषित्र का संयोजन है, किसमें होता है बच्चों, ये रिपीटर में होता है, तो पुनर्वात पुनः पुनरावर्तक में होता है। तो देखिए बच्चों यहाँ पे मैंने सारे क्वेश्चंस कंप्लीट कर दिया। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के भी शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी को ये अपडेट मिल सके, सॉरी सभी को ये जो ज़रूरी मतलब कि जो अपडेटेड जो आंसर की है वो सभी को मिल सके और देख सके। और आप कोशिश कीजिएगा कि जो भी बाकी बच्चे पेपर हैं सभी में जोर लगा के मेहनत करना है। और ये वाला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस जो है वो 2022 वाले बच्चे के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है जो 2022 में बोर्ड देना चाहते हैं, ठीक है। तो कोई बात नहीं, आप लोग का एग्जाम अच्छा गया हो, आपके लिए बहुत सारी शुभकामनाएं। आप सभी अच्छे नंबर लाओ और अच्छे नंबर से पास करके अगले क्लास में आप आगे बढ़ जाओ, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद बच्चों।